खुशबू बनकर गुलों से उड़ा करते हैं, धुआं बनकर पर्वतों से उड़ा करते हैं। ये कैंचियाँ खाक हमें उड़ने से रोकेंगी, हम पैरों से नहीं हौसलों से उड़ा करते हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है इकतीस अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे current affairs. साथ ही हर क्वेश्चन से रिलेटेड आपको मैं काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप ये पूरा वीडियो प्लीज़ बहुत ध्यान से लास्ट तक जरूर देखा करें, हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो की pdf फाइल के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे current affairs की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह की डेली मॉर्निंग में current affairs की वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों इस वीडियो से आपके थोड़ा सा भी फायदा होता हो, यदि आपके लिए हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ वीडियो लाइक ज़रूर किया करें मोटिवेशन के लिए, सपोर्ट करने के लिए। और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें, साथ ही अपने दोस्तों को भी मदद करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करेंगे आज इस वीडियो को, ठीक है। प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। भारत के सबसे बड़े शुष्क डॉक्स की आधारशिला कहाँ रखी गई है? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भारत के सबसे बड़े शुष्क डॉक्स की आधारशिला रखी गई है कोचीन शिपयार्ड में, यानी ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि जो भारत के केंद्रीय परिवहन, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं और जल संसाधन, नदी विकास, गंगा कायाकल्प मंत्री हैं नितिन गडकरी, और केरल के जो सीएम हैं पिनराई विजयन ने केरल के कोचीन शिपयार्ड में भारत के सबसे बड़े शुष्क डॉक्स की आधारशिला रखी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बता दें शुष्क डॉक सागरमाला के तहत मेक इन इंडिया पहल पहल को बढ़ावा देगा और वैश्विक जहाज निर्माण में भारत का हिस्सा टू परसेंट तक बढ़ाएगा। आपको बता दें दोस्तों वैश्विक जहाज निर्माण बाजार में वर्तमान में भारत में zero point double six zero point six six percent हिस्सेदारी रखता है और भारत में वाणिज्यिक जहाज निर्माण उद्योग की कीमत बत्तीस सौ करोड़ रुपए है और मुख्य रूप से छोटे मध्यम आकार के अपतटीय जहाज़ों और कार्गो थोक वाहक पर केंद्रित है। ठीक है, इसकी आधारशिला किसने रखी? जो भारत के केंद्रीय परिवहन, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं, जल संसाधन और नदी विकास मंत्री गंगा कायल नितिन गडकरी और केरल के सीएम पिनराई विजयन, ठीक है। और केरल के जो वर्तमान में गवर्नर कौन है दोस्तों? केरल के वर्तमान गवर्नर हैं पी सतशिवम, केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम, ठीक है। तो भारत के सबसे बड़े शुष्क डॉक्स की आधारशिला कहाँ रखी गई? कोचीन शिपयार्ड में। यहाँ पे आपको कुछ भारत से रिलेटेड और मैं बता देता हूँ। भारत का जो प्रथम परमाणु रिएक्टर था वो था अप्सरा। दोस्तों ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, SSC रेलवे एग्जाम में, इसलिए आपको याद रखना है। भारत का सब प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा, भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी था आईएनएस चक्र और भारत का प्रथम पनडुब्बी था आईएनएस कावेरी, ठीक है। भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी था आईएनएस चक्र, जबकि प्रथम पनडुब्बी था आईएनएस कावेरी। भारत का प्रथम विमान वाहक पोत था आईएनएस विक्रांत, ठीक है। और भारत का पहला खुला विश्वविद्यालय यानी पहली ओपन यूनिवर्सिटी कौन सी थी? आंध्र प्रदेश ओपन यूनिवर्सिटी, आंध्र प्रदेश खुला विश्वविद्यालय।
और दोस्तों भारत का पहला विश्वविद्यालय था नालंदा यूनिवर्सिटी, नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो बंगाल गजट सेवनटीन एट्टी में प्रकाशित हुआ, ठीक है, बंगाल गजट, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। भारत के सबसे लंबे शुष्क डॉक्स की आधारशिला कहाँ रखी गई है? कोचीन शिपयार्ड में, ठीक है, कोचीन शिपयार्ड में। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध है ओडिशा में। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया, ठीक है। भारत का सबसे लंबा बांध है हीराकुंड बांध, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताता हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल पर पांचवा राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? दोस्तों सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल पर पांचवा राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन शुरू हुआ है ये असम में, ठीक है, ऑप्शन डी असम में। देखिए आपको बता दें कि भारत में सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल प्रणालियों के अच्छे और प्राकृतिक प्रथाओं और नवाचारों पर पांचवा राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन असम में काजीरंगा में शुरू हुआ है। और राज्य के मुख्यमंत्री जो है सर्बानंद सोनोवाल और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने तीन दिवसीय शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है, ठीक है। तो असम के सीएम कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। और जो भारत के वर्तमान केंद्रीय मंत्री हैं, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं जेपी नड्डा ने इसका उद्घाटन किया है, ठीक है। अब यहाँ पे बात हो रही है असम की, तो असम से रिलेटेड कुछ आपको फैक्ट बता देता हूँ दोस्तों। जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है एक सींग वाले गैंडा के लिए बहुत फेमस है, ठीक है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट और बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि असम का लोकनृत्य क्या है? तो बिहू जो है असम का लोकनृत्य, ठीक है। असम का प्राचीन नाम क्या था? कामरूप, ठीक है, कामरूप असम का प्राचीन नाम था। असम की राजधानी दिसपुर। जगदीश मुखी वर्तमान में गवर्नर हैं असम के, ठीक है, जगदीश मुखी, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट जरूर याद रखना है। और बात करें यहाँ पे दोस्तों पश्चिम बंगाल का ऑप्शन है, तो पश्चिम बंगाल के बारे में भी कुछ आपको फैक्ट बता देता हूँ, सारे फैक्ट नोट जरूर करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है, गवर्नर हैं केसरीनाथ त्रिपाठी और सीएम ममता बनर्जी है, तो बहुत सिंपल है। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियाँ मिलाकर जो पश्चिम बंगाल में विश्व का सबसे बड़ा जो डेल्टा बनाती है, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती है, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको पता है, सुंदरवन डेल्टा पश्चिम बंगाल में है और गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियाँ मिलकर पश्चिम बंगाल में विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा निर्माण करती हैं, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें दामोदर घाटी परियोजना दामोदर नदी पर स्थित है पश्चिम बंगाल में, ठीक है, दामोदर घाटी परियोजना। मयूराक्षी परियोजना पश्चिम बंगाल मयूराक्षी नदी पर। कोलकाता को डायमंड हार्बर, महलों का शहर और भारत का टॉलीवुड कहा जाता है, ठीक है। आपको बता दें कि विलियम फोर्ट ये कहाँ पे स्थित है? ये स्थित है कोलकाता में। बेलूर मठ जो कि हुगली नदी के तट पर स्थित कोलकाता भी, तो ये याद रखिएगा। और आपको बता दें तो दोस्तों कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना, इसकी स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने नाइनटीन एट्टी, एटीन नाइन्टी सेवन में, ठीक है, एटीन नाइन्टी सेवन में रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद जी ने। ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान भी कहाँ स्थित है? पश्चिम बंगाल में, ठीक है। तो सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल पर पांचवा राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? असम में। बिहार के बारे में थोड़ा सा बता देते फटाफट। बिहार का प्राचीन नाम था मगध था, और जो पटना है उसका प्राचीन नाम था पाटलिपुत्र, यहाँ की राजधानी है। सबसे बड़ा पशुओं का मेला कहाँ रखता है? बिहार में, ठीक है, सोनपुर में। महाबोधि मंदिर जो है बोध गया मंदिर बिहार में स्थित है। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य है। न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य भारत का है बिहार। बिहार का शोक कोसी नदी है, ठीक है, बिहार का शोक कोसी नदी। भारत के जो पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद यहीं से थे, बिहार से, ठीक है। बात करें राज्यपाल की तो अभी हाल ही में चेंज हुए राज्यपाल बिहार के लालजी टंडन है, नीतीश कुमार सीएम है। थोड़ा सा उड़ीसा के बारे में फटाफट जान लेते हैं। आपको मैं इसलिए बता रहा हूँ, आपका रिवीजन हो जाएगा और चीज़ें नोट करते रहिएगा, ठीक है। ओडिशा से क्वेश्चन पूछा जाता है, खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? चिल्का झील ओडिशा में स्थित है। मुचकुंड परियोजना ओडिशा और आंध्र प्रदेश के मध्य स्थित है। हीराकुंड बांध मैंने आपको अभी बताया, भारत का सबसे लंबा बांध है। सिमलीपाल अभ्यारण्य उड़ीसा में स्थित है। भारत का केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कटक में, ठीक है। गवर्नर की बात करें उड़ीसा की तो वर्तमान गणेशी लाल है, सीएम है नवीन पटनायक, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और उड़ीसा में भी आप याद रखिएगा, पुरुषों का हॉकी वर्ल्ड कप जो है दो हज़ार अठारह में उड़ीसा में होगा, ठीक है। उड़ीसा का लोक नृत्य है ओडिसी। तो इस क्वेश्चन से आपको लगभग इतने सारे फैक्ट मिल जाते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट करिएगा, ठीक है। तो सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल पर पांचवा राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? असम में हुआ है। चलिए फटाफट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एंजेला मार्केल जर्मन चांसलर का पदभार कब तक छोड़ेंगी? इसका राइट आंसर हो जाएगा 2021 में, ऑप्शन बी, ठीक है। देखिए आपको बता दें जर्मनी की एंजेला मार्केल ने घोषणा कर दी है कि वह हालिया चुनाव के सफलताओं के बाद 2021 में जर्मन चांसलर का जो है पद छोड़ देंगी, पदभार छोड़ेंगी और वह centre right Christian Democratic Union के नेता के रूप में पुनः चुनाव में भाग नहीं ले पाएंगी, ठीक है। जर्मनी की बात करें तो जर्मनी की राजधानी क्या है? बर्लिन, करेंसी यूरो, वर्तमान चांसलर एंजेला मार्केल हैं, ठीक है, जर्मनी की। और जर्मनी के से रिलेटेड कुछ आपको और मैं फैक्ट बता देता हूँ। और दोस्तों जर्मनी में बी एम डब्ल्यू जो कंपनी है बहुत बड़ी, इसका बी एम डब्ल्यू को फुल फॉर्म क्या है? बावेरियन मोटर्स वर्क्स, ठीक है, बावेरियन मोटर वर्क्स जर्मनी की कंपनी है। अल्बर्ट आइंस्टीन का जन्म जर्मनी के ही थे, ये विश्व प्रसिद्ध ये सैद्धांतिक भौतिक वैज्ञानिक थे। सापेक्षता का सिद्धांत और द्रव्यमान ऊर्जा का समीकरण दिया था। तो द्रव्यमान ऊर्जा का समीकरण क्या होता है? ई इक्वल एम सी स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट जर्मनी से रिलेटेड पता चल जाते हैं, ठीक है। जर्मनी की राजधानी क्या है? बर्लिन। तो एंजेला मार्केल जर्मन चांसलर का पद पदभार कब तक छोड़ेंगी? 2021 तक। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा अंडर वन रूफ हवाई अड्डा कहाँ खोला गया है? दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा अंडर वन रूफ हवाई अड्डा ये खोला गया इस्तांबुल में, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। यहाँ पे दोस्तों बात करें अगर इस्तांबुल की, दोस्तों इस्तांबुल की राजधानी है तुर्की, सॉरी इस्तांबुल तुर्की में आता है दोस्तों, तुर्की कंट्री में। तुर्की की राजधानी अंकारा जो इस्तांबुल है, इस्तांबुल यहाँ का सबसे बड़ा शहर है तुर्की का, ठीक है। और तुर्की के जो वर्तमान में प्रेसिडेंट हैं वो हैं रेसप तैयब एर्दोगन, ठीक है, तुर्की के वर्तमान रेसप तैयब एर्दोगन, ठीक है। तो दुनिया का सबसे बड़ा अंडर वन रूफ हवाई अड्डा कहाँ खोला गया है? तुर्की के सबसे बड़े शहर इस्तांबुल में, तुर्की की राजधानी अंकारा। चलिए, जर्मनी के बारे में आपको बता ही चुका हूँ। जापान की राजधानी टोक्यो, वर्तमान में पीएम है जर्मनी जापान के शिंजो आबे। चीन की राजधानी बीजिंग, वर्तमान में प्रेसिडेंट है चीन के शी जिनपिंग। अगला क्वेश्चन है, तीन दिवसीय भारत मोबाइल कांग्रेस कहाँ आयोजित किया गया? दोस्तों, तीन दिवसीय भारत मोबाइल कांग्रेस आयोजित किया गया है ये नई दिल्ली में, ऑप्शन है राइट हो जाएगा। देखिए, आपको बता दें कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस द्वारा आयोजित दक्षिण पूर्व एशिया के लिए सबसे बड़ी मार्की मोबाइल, ठीक है, इसका इंटरनेट और प्रौद्योगिकी कार्यक्रम में से एक है। कांग्रेस के इसका उद्देश्य क्या है? विचारों का निर्माण करना, स्थायी उद्योग संबंधों को बढ़ावा देना, ठीक है। बात करें यहाँ पे जयपुर की, तो जयपुर जो है राजस्थान की राजधानी है, पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। राजस्थान के वर्तमान सीएम है वसुंधरा राजे और गवर्नर है कल्याण सिंह। लखनऊ यूपी की राजधानी है, लखनऊ को नवाबों का शहर कहते हैं और यूपी के वर्तमान गवर्नर है राम नाईक, सीएम है योगी आदित्यनाथ। भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है, वर्तमान गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, सीएम है शिवराज सिंह चौहान, ठीक है। एमपी को सोया स्टेट, नदियों का मायका भी कहा जाता है। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा दोस्तों, किसे मिस ग्रैंड इंटरनेशनल दो अठारह का ताज पहनाया गया? राइट आंसर था ऑप्शन डी क्लारा सोसा। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था दोस्तों। आप लोग डेली वीडियोस देख रहे हैं। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है। आज का क्वेश्चन है, एक दिवसीय क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज दस हज़ार रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? ऑप्शन दे रखे हैं, प्लीज़ कमेंट जरूर करेंगे आप लोग और प्लीज़ वीडियो लाइक करेंगे, शेयर जरूर करेंगे, ठीक है। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे एंड स्क्रीन में आएगी, देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। प्लीज़ वीडियो शेयर जरूर करें आज अपने दोस्तों के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। टारगेट है आज का, याद मत रखिएगा दस हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट वीडियो लाइक जरूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह की वीडियोज़ मिलती रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।